निसंतान दंपति के लिए test tube बेबी का इलाज किया जाता है। तो लोगों के में सवाल ये उठता है कि इसकी क्या उम्र होती है। 20 साल से 50 साल की उम्र में कभी भी test tube बेबी किया जा सकता है, लेकिन कुछ कारण ऐसे होते हैं कि जिसके जैसे कि अपनी महिलाओं में दोनों ही ट्यूब बंद है, फेलोपियन ट्यूब खराब है, अंडे नहीं बन रहे, पति के वीर्य में शुक्राणु की कमी है या बहुत ही बिल्कुल ज़ीरो के बराबर है, तो ऐसे में अपने को समय बर्बाद करने का कोई अर्थ नहीं रहता। जितनी जल्दी अपन test tube बेबी की प्रक्रिया को अपना ले, अपने लिए उतना ही अच्छा रहता है। अमूमन ऐसा देखा जाता है कि अपन इंतज़ार करते रहते हैं और बढ़ती उम्र के साथ में महिलाओं में अंडों की खराबी आने लगती है। होता क्या है कि 30 साल के बाद में अंडों की गुणवत्ता में कमी आने लगती है, 35 साल के बाद में ये कमी और ज़्यादा आने लगती है। महावारी जब तक आती है तब तक अंडे बनते रहते हैं, तो वो तो 50 साल की उम्र तक होता रहता है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि अपन 45 से 50 साल की उम्र में भी खुद के अंडों के साथ में बच्चे हो सकते हैं। ऐसी अवस्था में क्या होता है, बच्चे गिरने, बच्चों में जन्मजात रोग होने और उनमें अनुवांशिक बीमारियां होने के रिस्क ज़्यादा रहते हैं। ईश्वर ने कुछ मामलों में हम भेदभाव किया है। अगर स्त्री और पुरुष दोनों की तुलना की जाए तो पुरुषों में साठ सत्तर वर्ष की उम्र में भी उनको खुद से बच्चे हो जाते हैं, लेकिन स्त्रियों में ऐसा नहीं होता है। जैसा कि आपको बताया कि तीस साल के बाद में अंडों की गुणवत्ता में खराबी आने लगती है, कई बार ये पच्चीस साल में भी होने लगता है। आजकल हमारे आधुनिक समाज में क्या हो गया है, अधिक उम्र में शादी, करियर की भागदौड़, थोड़ा पर्यावरण और खुद की लाइफस्टाइल, इसकी वजह से भी अंडों की गुणवत्ता में खराबी आने लगती है। तो ऐसे महिलाओं में, ऐसे कपल में हम लोगों को क्या करना रहता है, महिलाओं के साथ थोड़ा सा मैच खाते हुए हम डोनर अंडों की सलाह के साथ में उनको test tube बेबी की सलाह देते हैं। इससे हम महिला से मैच करती हुई किसी उन अंडा लेते, उनके पति के शुक्राणु के साथ में मिलाकर भ्रूण छोड़ते हैं और इस प्रक्रिया के बाद में उनको बच्चे होने की संभावना हो जाती है। और इस प्रक्रिया में कुछ नई आधुनिक प्रक्रियाओं का भी विकास हुआ है अभी कुछ सालों में, जैसे कि लेज़र और ब्लास्ट। इससे अधिक उम्र में भी जो आजकल आप देख रहे हैं कि जिनको देखने पे लगता है कि ये नानी या दादी की उम्र की है, लेकिन वे भी माँ बन पा रही हैं और इसमें कुछ बुरा नहीं है और कुछ भी गलत नहीं है।